नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्टडी फॉर exams में। दोस्तों, यह uttar pradesh current affairs series का तीसरा वीडियो है। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहता हूँ, हमारे कई पेड ग्रुप चलते हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप को लेना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, देखते हैं पहला प्रश्न लोग। ई पंचायत पुरस्कार 2021 किस राज्य ने जीता है? झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश या हिमाचल प्रदेश? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश ने जीता है ई पंचायत पुरस्कार 2021 को, और इसे प्रत्येक वर्ष केंद्रीय पंचायती राज मंत्रालय द्वारा प्रदान किया जाता है। बात करते हैं दूसरे स्थान की, तो दूसरे स्थान पर आपका असम और छत्तीसगढ़ जो है वह संयुक्त रूप से दूसरे स्थान पर था, और तृतीय स्थान पर ओडिशा और तमिलनाडु जो है संयुक्त रूप से तृतीय स्थान पर थे। तो प्रथम स्थान जो प्रदान किया गया था वह उत्तर प्रदेश को प्रदान किया गया था, द्वितीय स्थान असम और छत्तीसगढ़ को संयुक्त रूप से, और तृतीय स्थान पर ओडिशा और तमिलनाडु संयुक्त रूप से थे। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। अटल बिहारी वाजपेयी की लखनऊ में लोक भवन में किस धातु की प्रतिमा का अनावरण किया गया है? यह जो प्रतिमा थी वह तांबे की थी, लोहे की थी, कांस्य की थी या पीतल की थी? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी कांस्य की प्रतिमा का अनावरण किया गया है लोक भवन में अटल बिहारी वाजपेयी जी का, और इसका जो अनावरण है वह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। और यह जो प्रतिमा है यह कुल 25 फीट लंबी है, 25 फुट ऊंची है, और इसका जो वजन है वह 5 टन का वजन है, और इसे राजस्थान से लाया गया है। और लखनऊ में ही अटल चिकित्सा विश्वविद्यालय भी बनेगा। बात करते हैं अटल बिहारी वाजपेयी की, तो अटल बिहारी वाजपेयी भारत के, भारत के जो है 3 बार पीएम बने हैं, 3 बार पीएम बने हैं अटल बिहारी वाजपेयी, और इन्हें वर्ष 2015 में भारत रत्न सम्मान से सम्मानित भी किया जा चुका है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए भारत की पहला विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश के जिले में स्थापित हो रहा है। बागपत, बलिया, कुशीनगर या वाराणसी? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी कुशीनगर में स्थापित हो रहा है ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए पहला विश्वविद्यालय, और यह कुशीनगर के फजील नगर ब्लॉक 1 है, वहाँ पर इसे स्थापित किया जा रहा है, और इसे अखिल भारतीय किन्नर शिक्षा सेवा ट्रस्ट इसे बना रहा है। यहाँ पर कक्षा 1 से लेकर पोस्ट ग्रेजुएशन तक पढ़ाई होगी, और साथ में जो है पीएचडी की जो डिग्री है वह भी यहाँ पर हासिल की जा सकेगी। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है।
योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश के पहले गौ अभ्यारण्य की आधारशिला कहाँ रखी है? वाराणसी, लखनऊ, मिर्जापुर या सोनभद्र? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी मिर्जापुर में। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पहले गौ अभ्यारण्य जो आधारशिला रखी है वह मिर्जापुर में रखी है और इसे मिर्जापुर के हलिया एक ब्लॉक है वहाँ पर इसे स्थापित किया जा रहा है और यह कुल 27 बीघे की ज़मीन पर बनाया जा रहा है और यहाँ गौवंश की नस्लों के संरक्षण और संवर्धन भी किया जाएगा। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। उत्तर प्रदेश में डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर के कितने नोड हैं? पाँच, आठ, चार या छः? वर्ष 2018-19 के बजट भाषण में बताया गया था कि भारत के कुल दो राज्यों में डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनेगा, एक तमिलनाडु, दूसरा जो है उत्तर प्रदेश में। तमिलनाडु के पाँच शहरों में और उत्तर प्रदेश के छः शहरों में इसके नोड होंगे। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। और इसे मेक इन इंडिया के तहत देश को रक्षा उत्पादों के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाना इसका प्रमुख उद्देश्य है। और यहाँ जो है सेना के बुलेट प्रूफ जैकेट, ड्रोन, लड़ाकू विमान, तोप गोले आदि जो है बनेंगे। तो यह जो उत्तर प्रदेश के छः नोड हैं वह आपके अलीगढ़ है, आगरा है, लखनऊ है, कानपुर है, इसके बाद आपका झांसी है और चित्रकूट है। तो टोटल जो है छः इसके नोड हैं उत्तर प्रदेश में, अलीगढ़, आगरा, लखनऊ, कानपुर, झांसी और चित्रकूट। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। किस नगर निगम ने थैला बैंक शुरू किया है? शाहजहांपुर, गाजियाबाद, बाराबंकी या लखनऊ? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी लखनऊ नगर निगम ने थैला बैंक शुरू किया है और यह जो है पॉलीथीन मुक्त बनाने के लिए इसे शुरू किया गया है। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। चौबीसवें हुनर हाट का आयोजन किस शहर में किया गया था? बागपत, मेरठ, लखनऊ या बलिया? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी लखनऊ में किया गया था चौबीसवें हुनर हाट का आयोजन। और यह लखनऊ के अवध शिल्प शिल्पग्राम में इसका आयोजन किया गया था और इसका जो उद्घाटन है वह सीएम योगी आदित्यनाथ जी ने इसका उद्घाटन किया था। और इसमें कुल इकतीस राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों के दस्तकार और शिल्पकार जो है इसमें भाग लिए थे और इसे जो है अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय ने इसे आयोजित किया था। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। युवाओं के लिए उद्यम सारथी ऐप किस राज्य सरकार ने लॉन्च किया है? राजस्थान, असम, मध्य प्रदेश या उत्तर प्रदेश? तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। उत्तर प्रदेश सरकार ने युवाओं के लिए उद्यम सारथी ऐप लॉन्च किया था और इस ऐप से युवाओं को राज्य भर में स्वरोजगार और नौकरी उद्योग से जुड़ी हर जान हर जो जानकारी है वह प्राप्त होगी। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। उत्तर प्रदेश के किस क्रिकेटर ने जम्मू एवं कश्मीर में एक क्रिकेट एकेडमी खोली है? वीरेंद्र सहवाग, मोहम्मद कैफ, आरपी सिंह या सुरेश रैना? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी सुरेश रैना ने जो है जम्मू कश्मीर में एक क्रिकेट एकेडमी खोली है। और सुरेश रैना जो है ये आपके गाजियाबाद के रहने वाले हैं, गाजियाबाद के रहने वाले सुरेश रैना। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है।
उत्तर प्रदेश के ज़िले में ऑर्गेनिक फ़ूड प्रोसेसिंग यूनिट की स्थापना की गई है। बाराबंकी, सीतापुर, वाराणसी या लखनऊ। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए, बाराबंकी में स्थापना की गई है ऑर्गेनिक फ़ूड प्रोसेसिंग यूनिट की, और इसे ऑर्गेनिक इंडिया प्राइवेट लिमिटेड इसे स्थापित कर रहा है और इसके लिए कुल पचपन करोड़ रुपए इसका बजट आएगा। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। उत्तर प्रदेश के किस जिले के निवासी अशोक पांडे गुलशन ने दुनिया की सबसे छोटी गजल लिखकर एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में अपना नाम जो है दर्ज करा लिया। यह किस जिले के निवासी हैं? उन्नाव, सीतापुर, लखनऊ या बहराइच? तो इसका जो सही आंसर है वह वह जो है बहराइच के निवासी हैं अशोक पांडे गुलशन, जिन्होंने दुनिया की सबसे छोटी गजल लिखकर जो है एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज करा लिया है। उत्तर प्रदेश के किस जिले में दक्षिण कोरिया की महारानी हो का स्मारक बनाया जा रहा है? लखनऊ, आजमगढ़, गोरखपुर या अयोध्या? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी अयोध्या में बनाया जा रहा है दक्षिण कोरिया की महारानी हो का स्मारक, और इसे सरयू नदी के तट पर बनाया जा रहा है और इसके लिए कुल 24 करोड़ रुपए जो है बजट आवंटित किया गया है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। मेरा गांव स्वच्छ गांव अभियान की शुरुआत किस राज्य सरकार ने की है? बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या झारखंड? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश सरकार ने मेरा गांव स्वच्छ गांव अभियान की शुरुआत की है और इसे उत्तर प्रदेश के बिजनौर जिले में इसे शुरू किया गया था और इसे 15 मई से शुरू किया गया था। 15 मई 2021 से शुरू किया गया था। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। उत्तर प्रदेश सरकार ने जमीन की धोखाधड़ी रोकने के लिए कितने अंक की एक यूनिक आईडी नंबर जारी किया है? 10, 22, 14 या 16? तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन डी 16 अंक का जो है यूनिक कोड जारी किया है उत्तर प्रदेश सरकार ने जमीन की धोखाधड़ी रोकने के लिए, और इससे कोई भी व्यक्ति जो है घर बैठे एक क्लिक पर जमीन का पूरा ब्यौरा जान सकेगा। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। उत्तर प्रदेश सरकार ने गलवान घाटी में शहीद हुए सैनिकों की याद के लिए एक स्मारक का निर्माण किस जिले में कर रही है? आजमगढ़, आगरा, प्रयागराज या सहारनपुर? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी प्रयागराज में गलवान घाटी में शहीद हुए सैनिकों की याद में जो है एक स्मारक का जो है निर्माण उत्तर प्रदेश सरकार करा रही है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि चीनी सैनिकों से एक झड़प हो गई थी जलवान गलवान घाटी में, वहाँ पर हमारे सैनिक शहीद हो गए थे, उनकी याद में हमारी उत्तर प्रदेश सरकार जो है वह प्रयागराज में एक स्मारक का निर्माण करा रही है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। उत्तर प्रदेश मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? बालकृष्ण नारायण, आनंद कुमार, नारायण सिंह या रवि कुमार? तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन ए बालकृष्ण नारायण बने हैं उत्तर प्रदेश मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष, और इनकी जो नियुक्ति हुई है वह जून 2021 में इनकी नियुक्ति हुई है और यह इलाहाबाद के पूर्व जज भी हैं। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है।
उत्तर प्रदेश का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेंटर किस शहर में बन रहा? वाराणसी, गोरखपुर, लखनऊ या नोएडा? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी नोएडा में बन रहा है उत्तर प्रदेश का पहला आर्टिफिशियल सेंटर और इसे आईआईटी कानपुर बना रहा है। इसमें ई कॉमर्स, उद्योग, स्वास्थ्य सेवाओं के शोध के जरिए सॉफ्टवेयर विकसित किया जा रहा है और इसके लिए सरकार ने 10 करोड़ रुपए आवंटित भी किया है। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। हाल ही में राजा महेंद्र प्रताप सिंह यूनिवर्सिटी की स्थापना उत्तर प्रदेश के जिले में की गई है। अलीगढ़, आगरा, प्रयागराज या सहारनपुर? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए अलीगढ़ में इसका जो है शिलान्यास किया गया है और इसका जो शिलान्यास है वह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका शिलान्यास किया है। और राजा महेंद्र सिंह जो है यह एक स्वतंत्रता सेनानी, पत्रकार और लेखक थे। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में ई मंडी परियोजना की शुरुआत किस राज्य सरकार ने की है? झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश या हिमाचल प्रदेश? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश सरकार ने ई मंडी परियोजना की शुरुआत की है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए उत्तर प्रदेश के किस जिले में अलकनंदा क्रूज का संचालन किया जा रहा है? वाराणसी, लखनऊ, रायबरेली या प्रयागराज? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए वाराणसी में अलकनंदा क्रूज का संचालन किया जा रहा है और यह जो है पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए किया जा रहा है। आशा है आप लोगों को बहुत कुछ जानने को मिला होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो आप लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।